TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.
Alberta ने वैक्सीनेशन मुखालिफ मुजाहरों पर पाबंदी आयद करने का इंदिया दे दिया। सूबे में कोविड नाइन्टीन के एक हज़ार दो सौ चौबीस नए केस और अठारह नई अमवात रिकॉर्ड की गई हैं। नेशनल वैक्सीन पैनल ने मुअम्मर अफराद के लिए कोविड नाइन्टीन बूस्टर्स की सिफारिश कर दी। कनाडा की वैक्सीन एडवाइजरी बॉडी ने नई तजावीज़ पेश कर दी। कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना मरीज़ों की मजमूई तादाद सोलह लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ उनसठ तक जा पहुँची है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासर अफराद की तादाद तेईस करोड़ पैंतीस लाख चौरानवे हज़ार सात सौ सैंतीस तक जा पहुँची है। मूज़ी वायरस से अमवात सैंतालीस लाख उनासी हज़ार सात सौ अड़तालीस हो चुकी है। अमरीकी सेनेट में अफगानिस्तान पर बिल पेश कर दिया गया। बिल में कहा गया है कि तालिबान का साथ देने वालों के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाए। अफगानिस्तान पर खुसूसी टास्क फोर्स बनाने की तजवीज़ भी दे दी गई। अफगानिस्तान में फ़ौज से मुतालिक बाइडन और जनरल्स के मौक़िफ़ में तज़ाद सामने आ गया। रिपब्लिकन सेनेटर्स ने अमरीकी सदर पर कड़ी तनकीद की। कहा, बाइडन ने अमरीकी अवाम और फ़ौजी अंदाज़ों से मुतालिक झूठ बोला। अमरीका अफगानिस्तान में ड्रोन परवाज़ें बंद करे वरना नताइज के लिए तैयार रहे। तालिबान ने सुपर पावर को ख़बरदार कर दिया। ज़बीउल्लाह मुजाहिद कहते हैं, अफगानिस्तान में ड्रोन परवाज़ें बैनुल अक़वामी कवानीन की खिलाफ वर्जी हैं। हेडलाइंस आपने जानी और अब ख़बरें तफसील के साथ।
ग्रीनिश हैंड सैनिटाइजर ना ऑयली ना स्टिकी ना बदबू और मुकम्मल अब्जॉर्प्शन और हाथ नर्म, मुलायम और साफ। आज ही अपनी करीबी फार्मेसी से ख़रीदें या हमारी वेबसाइट पर ऑर्डर करें। www.greenish.com।
प्रीमियर जैसन केनी ने कहा है कि अल्बर्टा में तिबी अमले, मरीज़ों और ख़ानदानों को तहफ़्फ़ुज़ देने के लिए वैक्सीनेशन के ख़िलाफ़ एहतजाज और अस्पतालों के बाहर दीगर तमाम मुजाहिरों पर पाबंदी आयद की जाएगी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
प्रीमियर जैसन कैनी ने कहा है कि वैक्सीनेशन के खिलाफ एहतजाज और अस्पतालों के बाहर दीगर तमाम मुजाहरों पर पाबंदी आयद की जाएगी ताकि अल्बर्टा की सेहत की सहूलियात को अमले, मरीज़ों और ख़ानदानों के लिए महफूज बनाया जा सके। प्रीमियर जैसन कैनी और अल्बर्टा की chief medical officer of health doctor Deena Hinshaw ने कोविड नाइन्टीन अपडेट पर न्यूज़ कॉन्फ्रेंस करते हुए कहा कि तिबी अमले की जानिब से सेहत की देखभाल की हिफाजत के लिए फायर ब्रेकर इकदाम करने के मुतालबात के बावजूद कोविड नाइन्टीन के फैलाव को रोकने के लिए कोई नई पाबंदियों का ऐलान नहीं किया गया। जैसन कैनी ने बताया कि सूबा अब भी सेहत आमा के इकदाम के असरात की निगरानी कर रहा है, जो बीस सितंबर को नाफिज हुए। क्रिटिकल इंफ्रास्ट्रक्चर डिफेंस एक्ट के ज़वाबित में तरमीम की गई है ताकि इस बात को यकीनी बनाया जा सके कि सेहत की देखभाल की सहूलियात रेलवे, हाईवेज़ और पाइप लाइनों की तरह कानूनी तहफ़्फ़ुज़ के साथ मशरूत हैं, जबकि खिलाफ वर्जी पर सज़ाएँ दी जाएंगी। ये इकदाम दो हफ्ते कबल मुल्क भर में वैक्सीनेशन मुखालिफ ग्रुपों के एहतजाज के जवाब में है। जैसन कैनी और वज़ीर इंसाफ कैसी मादो ने इस बात का आदा किया कि इसका इरादा किसी भी फ़र्द के कानूनी एहतजाज के आइनी हक में मदाखलत करना नहीं है।
नेशनल वैक्सीन पैनल की जानिब से कनाडा में तेज़ी से फैलते डेल्टा वेरिएंट पर काबू पाने के लिए मुअम्मर अफराद के लिए कोविड नाइन्टीन बूस्टर्स की सिफारिश कर दी गई है। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
कनाडा की वैक्सीन एडवाइजरी बॉडी ने नई तजावीज़ पेश कर दी हैं, जिसमें नेशनल वैक्सीन पैनल की जानिब से कनाडा में तेज़ी से फैलते डेल्टा वेरिएंट पर काबू पाने और मुअम्मर अफराद के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाने के लिए कोविड नाइन्टीन बूस्टर्स की सिफारिश कर दी गई है। नेशनल एडवाइजरी कमेटी बराए इम्यूनाइजेशन पॉलिसी का तअय्युन नहीं करती है ताकि उनकी सिफारिशात ने वबाई अमराज के दौरान पॉलिसी साज़ों के लिए कलीदी रहनुमा के तौर पर काम किया है। एन ए सी आई ने वजाहत की कि वो तजवीज़ करते हैं कि तवील मुद्दती निगहदाश्त के रिहायशियों को उनकी दूसरी खुराक के कम अज़ कम छः माह बाद M R N A COVID nineteen vaccine की तीसरी खुराक पेश की जाए। उन्होंने मज़ीद कहा कि एक मजाज़ वायरल वेक्टर वैक्सीन के बूस्टर शॉट पर तभी गौर किया जाना चाहिए जब दीगर वैक्सीन्स मुतज़ाद या नाकाबिल रसाई हों। एन ए सी आई ने बताया कि कनाडा में तवील मुद्दती निगहदाश्त के रिहायशियों में वायरस की मजमूई अमवात की शरह का तखमीना सत्ताईस फ़ीसद है। वैक्सीन की बूस्टर खुराक पेश करना बुज़ुर्गों के तहफ़्फ़ुज़ को बढ़ाने और डेल्टा वेरिएंट के फैलाव को रोकने की हिकमत अमली है।
ओंटारियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासर होने वालों की मजमूई तादाद पाँच लाख तिरानवे हज़ार सतासी तक जा पहुँची है, जबकि हलाकतों की तादाद नौ हज़ार सात सौ सड़सठ है। मज़ीद तफसीलात इस रिपोर्ट में।
कनाडा भर में कोरोना वायरस के फैलाव में इजाफा जारी है। आखिरी इत्तलात के मुताबिक कनाडा भर में कोरोना के मरीजों की मजमूई तादाद सोलह लाख पंद्रह हज़ार आठ सौ उनसठ तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतें सत्ताईस हज़ार सात सौ चौवन हो गईं।
Be a radical departure from what this part small quality a larger building.
मुल्क भर में पंद्रह लाख तैंतालीस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस मरीज सेहतयाब हो चुके हैं।
The floor to ceiling clearance one of them is real-time load for sure.
ऑन्टेरियो सूबे में कोरोना केसेस की तादाद सबसे ज़्यादा है। सूबे भर में कोरोना वायरस से मुतासिर होने वालों की तादाद पाँच लाख तिरानवे हज़ार सत्तासी तक जा पहुंची है, जबकि हलाकतों की तादाद नौ हज़ार सात सौ सड़सठ है।
A, a lot, and those things could be assets or they could be. Um, so for an example, if we
कनाडा में कोरोना वायरस के सबब सबसे ज़्यादा हलाकतें क्यूबैक सूबे में हुई हैं। सूबे में कोरोना वायरस के मजमूई केसेस की तादाद चार लाख आठ हज़ार नौ सौ इकतीस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस के बायस होने वाली हलाकतों की तादाद ग्यारह हज़ार तीन सौ बासठ तक पहुँच चुकी है। कैनेडियन सूबे अल्बर्टा में भी इस मोहलिक वबा में इजाफा देखने में आ रहा है। अल्बर्टा सूबा इस वक्त कोरोना वायरस की वजह से बहरानी सूरत हाल का सामना कर रहा है। सूबे में दो लाख चौरानवे हज़ार सात सौ चौरासी अफराद कोरोना वायरस से मुतासर हुए हैं, जबकि दो हज़ार छः सौ तिरसठ अफराद हलाक हो चुके हैं। ब्रिटिश कोलंबिया में केसेस की तादाद एक लाख पचासी हज़ार चार सौ बत्तीस है, जबकि सूबे में कोरोना वायरस से होने वाली हलाकतों की तादाद एक हज़ार नौ सौ बयालीस है।
अमरीकी सेनेट में 22 रिपब्लिकन सेनेटर्स की तरफ से अफ़गानिस्तान पर पेश किए जाने वाले बिल में कहा गया है कि पाकिस्तान समेत तालिबान को मदद देने वाली रियासतों और गैर रियासती अफराद की निशानदही की जाए। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सेनेट में अफगानिस्तान पर बिल पेश कर दिया गया। बाईस रिपब्लिकन सेनेटर्स की तरफ से पेश किए गए बिल में कहा गया है कि तालिबान का साथ देने वालों के खिलाफ कार्रवाई की जाए। पाकिस्तान समेत तालिबान को मदद देने वाली रियासतों और गैर रियासती अफराद की निशानदही की जाए। तालिबान ने दोहा मुआहिदे की शराइत पूरी नहीं की। बिल पास होने के तीन माह में अफगानिस्तान पर रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की गई है। बिल में अफगानिस्तान पर खुसूसी टास्क फोर्स बनाने की तजवीज़ भी दी गई है। बिल में कहा गया है कि इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्जी पर तालिबान पर पाबंदियाँ लगाई जाएँ और अफगानिस्तान में इंसदाद दहशतगर्दी के लिए मौसर इकदाम किए जाएँ।
अमरीकी सेनेट की आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के इजलास में अमरीकी जनरल्स ने कहा है कि उन्होंने ज़ाती हैसियत में ढाई हज़ार अमरीकी फ़ौजी अफ़गानिस्तान में रखने की तजवीज़ दी थी, जबकि सदर जो बाइडन का कहना था कि सीनियर एडवाइज़र्स ने ऐसी कोई तजवीज़ नहीं दी। मज़ीद जानते हैं इस रिपोर्ट में।
अमरीकी सेनेट की आर्म्ड सर्विसेज कमेटी के इजलास में अमरीकी जनरल्स ने कहा है कि उन्होंने ज़ाती हैसियत में ढाई हज़ार अमरीकी फ़ौजी अफगानिस्तान में रखने की तजवीज़ दी थी। सदर जो बाइडन का कहना था कि सीनियर एडवाइज़र्स ने ऐसी कोई तजवीज़ नहीं दी। रिपब्लिकन सेनेटर जोश हॉले ने अमरीकी सदर पर कड़ी तनकीद करते हुए कहा कि बाइडन ने अमरीकी आवाम और फ़ौजी अंदाज़ों से मुतालिक झूठ बोला। तर्जुमान वाइट हाउस ने वजाहत की कि सदर बाइडन के सामने कई ऑप्शन रखे गए थे, बिल आखिर फैसला कमांडर इन चीफ का होता है। तर्जुमान का मजीद कहना था कि सदर बाइडन ज्वाइंट चीफ्स और फ़ौज के मुखलिसाना मशवरों की कदर करते हैं, मगर इसका ये मतलब नहीं कि वो हमेशा इससे इत्तफाक करते हैं।
तालिबान ने अमेरिका को ख़बरदार किया है कि अफ़गानिस्तान की फ़ज़ाई हदूद में ड्रोन परवाज़ें बंद करे, वरना उसे नताइज का सामना करना पड़ेगा। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
गैर मुल्की खबर रसां इदारे के मुताबिक तालिबान ने Twitter पर जारी बयान में कहा कि अफगानिस्तान में अमरीकी इनखला के बावजूद बदस्तूर उसकी ड्रोन परवाज़ें जारी हैं, जो न सिर्फ तमाम बैनुल अक़वामी हुकूक और कवानीन बल्कि कतर के दारुल हुकूमत दोहा में तालिबान से किए गए वादों की भी खिलाफ वर्जी हैं। तालिबान हुकूमत अमारत इस्लामिया अफगानिस्तान के तर्जुमान ज़बीउल्लाह मुजाहिद ने कहा कि हम अमरीका समेत तमाम ममालिक पर जोर देते हैं कि अफगानिस्तान के साथ बैनुल अक़वामी कवानीन, हुकूक और वादों के तहत बर्ताव किया जाए ताकि उन्हें किसी भी मनफी नताइज का सामना न करना पड़े। अमरीकी हुक्काम ने ताहाल तालिबान के इस बयान पर कोई रद्द अमल ज़ाहिर नहीं किया है। गुज़िश्ता रोज़ अमरीकी फ़ौज के chairman joint chief of staff general Mark Milley ने कहा कि अफगानिस्तान से इनखला ने अमरीका की साख को बहुत नुकसान पहुंचाया है।
दुनिया का कोई ख़ित्ता कोरोना वायरस की मूज़ी वबा की चौथी लहर से महफूज नहीं, इसके मरीज़ों और इसके बाइस अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। इस हवाले से मज़ीद जानते हैं।
दुनिया का कोई खित्ता कोरोना वायरस की मूजी वबा की चौथी लहर से महफूज नहीं। इसके मरीजों और इसके बायस अमवात में मुसलसल इजाफा जारी है। दुनिया भर में कोरोना वायरस से मुतासरा अफराद की तादाद तेईस करोड़ पैंतीस लाख चौरानवे हज़ार सात सौ सैंतीस तक जा पहुँची है, जबकि मूजी वायरस से अमवात सैंतालीस लाख उन्नासी हज़ार सात सौ अड़तालीस हो चुकी हैं, जबकि इक्कीस करोड़ चार लाख अठारह हज़ार सात सौ चार कोरोना मरीज सेहतयाब हो चुके हैं। कोरोना वायरस के केसेस और इससे अमवात के एतबार से दस सर फहरिस्त ममालिक में तैंतीस करोड़ से ज़ायद आबादी का हामिल अमरीका ताहाल पहले नंबर पर है, जहां इस वायरस से अब तक सात लाख ग्यारह हज़ार दो सौ बाईस अफराद मौत के मुंह में पहुंच चुके हैं, जबकि इससे बीमार होने वालों की मजमूई तादाद चार करोड़ चालीस लाख चौवन हज़ार आठ सौ पच्चीस हो चुकी है। भारत कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से दूसरे नंबर पर है, जहां इस वायरस से चार लाख सैंतालीस हज़ार सात सौ इक्यासी हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इससे मुतासरा तीन करोड़ सैंतीस लाख सोलह हज़ार चार सौ इक्यावन मरीज़ सामने आ चुके हैं। कोरोना वायरस के मरीजों की तादाद के हवाले से ममालिक की इस फहरिस्त में ब्राज़ील तीसरे नंबर पर है, ताहम ये अमवात के हवाले से फहरिस्त में दूसरे नंबर पर है, जहां इस जानलेवा वायरस से पाँच लाख पचानवे हज़ार पाँच सौ बीस हलाकतें हो चुकी हैं, जबकि इसके मुतासरा मरीजों की तादाद दो करोड़ तेरह लाख इक्यासी हज़ार सात सौ नब्बे हो गई। तुर्की में कोरोना वायरस से अमवात तिरसठ हज़ार छः सौ ग्यारह तक जा पहुँची हैं, जबकि केसेस सत्तर लाख पचानवे हज़ार पाँच सौ अस्सी हो चुके हैं। ईरान में कोरोना वायरस से कुल अमवात की तादाद एक लाख उन्नीस हज़ार आठ सौ अट्ठासी हो गई है, जबकि इसके कुल केसेस पचपन लाख उनसठ हज़ार छः सौ इक्यानवे हो गए। सऊदी अरब इसी फहरिस्त में बानवे नंबर पर पहुंच चुका है, जहां कोरोना वायरस से अब तक कुल अमवात आठ हज़ार सात सौ नौ रिपोर्ट हुई हैं, जबकि मुमलिकत में कोरोना मरीजों की तादाद पाँच लाख सैंतालीस हज़ार पैंतीस तक जा पहुँची है।
TAG TV के पाकिस्तान स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए TAG TV.
TAG TV updates you about corona situation in Canada and around the globe. Daily Canadian News Bulletin in Hindi and Urdu only at TAG TV.